गुड मॉर्डिं बच्चो पिछले क्लास में हम लोग इंट्रोडक्शन देख चुके थे अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का बच्चो यह दी आप नहीं देखे हों तो मैं आपको पहले बोलूँगा कि आप उसको देख ले तभी जाकर कि आप एक्सरसाइज में आए तभी जा प्रोब्लम कुछ दिया हुआ है और आपको पता करने बोल रहा है कि एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में यह है यह नहीं है चलिए फर्स्ट कोशन देखते हैं एक्सरसाइज 5.1 फर्स्ट का फर्स्ट कोशन तरह टेक्सी फेर आफ्टर इस वन किलोमेटर वेन दा फेर इस कि राय कितना है बच्चो 15 रूपेज है यानि कि A1 का वैल्यू आपको यहाँ पर दिया हुआ है 15 रूपेज उसके बाद आए क्याता है and 8 रूपेज for each additional किलोमेटर और जैसे ही अगले किलोमेटर जाएंगे 8 रूपे आपको भाड़ा बढ़ जाएगा है ना तो यहाँ पर A2 का वैल्यू क्या हो जाएगा अगले किलोमेटर के लिए 15 प्लास 8 यहने कि 23 फिर अगले किलोमेटर के लिए क्या होगा A3 का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चो फिर से 23 में से 8 रूपे और बढ़ जाएगा यहाँ जाएगा 31 फिर अगले किलोमेटर के लिए क्या होगा बच्चो फिर 8 रुपय बढ़ जाए गा 39 हो जाए ना तो यह आप पर क्या देख रहे हैं A1 इक्वल टू 15 है A2 इक्वल 23 है A3 इक्वल टू 31 है और A4 इक्वल टू 39 है तो यह जो नंबर का लिस्ट है यह अरिथमेटिक प्रोग्रेशन अप में है या नहीं है इसके लिए जाता है क्या बतायत है EntrepreneuksThem में क्या बतायत है कि D equal to A2 माइनस A1 equal to A3 minus A2 है & A4 minus A3 यदी यह equal हो जाता है तो हम क्या तहेंगे कि AP में है चलिए A2 ataा a1 यहां पर हमारा क्या आ है A2 का value दखे 23 है माइनस A1 कि यह 15 है कि यह हो यह 8 आ गया है ना a2-7 का value 8 आ गया a3-a2 अपनी का लेंगे a3 हमारे पास कितना है वाच्छो 31 है और a2 हमारा कितना है 23 है तो यह भी 8 आ गया यहां से हम क्या का सकते हैं कि a2-a1 equal to a3-a2 है ना तो यहां से हम क्या सकते हैं यह जो situation दिया हुआ है जो bird problem दिया है वो arithmetic progression में है है ना चलिए अगला question देखिए दूसरा नमबर क्या करा है करा था amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes 1 by 4 of the air remaining in the cylinder at a time करहाई कि एक cylinder में कुछ मात्रा में air present है और vacuum pump के द्वारा क्या किया जाता है उसका 1 by 4th बाहर निकाल लिए जाता है हर एक समय पर है तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे आई यह देखते है देखिए दूसरा नमबर question माल लेंगे कि शुरू में air कितना present था बच्छो एक्स present था शुरू में यानि कि a1 का value यहाँ पर क्या है a2 का value क्या होगा x है ना उसका 1 by 4 है ना बाहर निकाल लिए जाता है तो कितना बच जाएगा x minus 1 by 4 x तो यह आ जाएगा आपके पास 3 x by 4 है ना इतना बचा अगले step में क्या करना है a3 जब हम निकालेंगे तो यह जो हमारा 3 x by 4 है ना इसका एक चोथा यह 1 by 4 फिर बाहर कर लिया जाएगा तो कितना बच जाएगा इतना पहले था इतना बाहर कर लिया जाएगा तो बच गए आपके इसको solve करेंगे आ जाएगा 3 x by 4 minus 3 x by कितना फोर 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 जा 16 है ना अब इसको सुर्प किजिए कितना जागा बच्छो यह हो गया 16 LCM यह हो गया 12x-3x 9x by 16 है ना अब यहाँ पर भी आपको चेक्टर ना है कि यह जो situation है हमारे पास यह arithmetic progression में है या नहीं है तो क्या करेंगे यहाँ भी same पर क्रिया करेंगे a2-7 निकालेंगे a2-7 कितना है बच्छो यहाँ पर a2 हमारे पास 3x by 4 है a1 कितना है हमारे पास x है यह कितना जाएगा बच्छो 3x-4x अपोन 4 यह जाएगा minus x by 4 है ना a2 minus a1 का value आगे आपके पास minus x by 4 ठीक है अब इसी तरीके इस क्या करेंगे बच्छो a3 minus a2 निकालेंगे a3 minus a2 कितना है देखिए a3 हमारे पास कितना आ गया था बच्छो 9x अपोन 16 और a2 कितना था बच्छो हमारे पास a2 था 3x by 4 ठीके आप देखिए a3 सही है 9x by 16 a2 हमारे 3x चलिए यह होगिया lcm 16 यह बच गया 9x और यह होगिया 12x minus 3x by 16 यहाँ पे हम क्या अपजर्ब करें बच्छो a2 minus a1 हमारे पास कितना है minus x by 4 है और a3 minus a2 equal to minus 3x by 16 है क्या दोनों equal है क्या नहीं है ना यहाँ पे हम क्या देख रहें a3 minus a2 is not equal to a2 minus a1 जब equal रहता तब ही हम कर सकते a2 में है यहाँ पे हम क्या दिखा दिए यह जो situation है a2 में नहीं है ठीक है चलिए एगला question देखते हैं हम लोग अगला question है बच्छो करा है the cost of digging a bell after every meter of digging when it cost rupees 150 for the first meter है ना एक कुणा को खोदा जा रहा है और जैसे एक मीटर खोदेंगे उसका कोष्ट कितना है 150 दिया हुगा है question number third यानि शुरूब फ़र्ष्ट मीटर में खोदेती सो हम A1 से रिपरजेंट करते हैं कितना रुपया लगेगा 150 रुपया फिर अगले एक मीटर खोदेंगे तो कितना लग जाएगा बच्छो कर रहा है कि 50 रुपया बढ़ेगा तो यह आ जाएगा 150 प्लास 50 यानि कि 200 रुपया फिर अगले मीटर जब खोदेंगे बच्छो A3 इक्वल टू क्या हो जाएगा फिर से 50 रुपया बढ़ जाएगा तो यहां से हम देखे निकालते हैं A2 माइनस A1 A2 हमारा है 200 A1 हमारा है 150 तो यह कितना जाएगा बच्छो 50 आ जाएगा फिर हम निकालेंगे A3 माइनस A2 A3 हमारे पास है 250 माइनस A2 हमारे पास है 200 है न इक्वल टू 50 यहां पर हम क्या देख रहे हैं बच्छो A2 माइनस A1 इक्वल टू A3 माइनस A2 यहां पर हम क्या निकाल लिए A2 माइनस A1 इक्वल टू A3 माइनस A2 जब दोनों इक्वल है तो ह हम कह सकते हैं कि यह जो situation है, क्या है, arithmetic progression में है, ठीक है, चलिए, अगला question देखते हैं, question number 4, question number 4, देखें क्या करा है, करा the amount of money in the account every year, when rupees 10,000 deposit at compound interest, 10,000 रुपया क्या किया जा रहा है, compound interest पर deposit किया जा रहा है, 8% per annum के हिसाब से, तो हर एक साल कितना रुपया हो जाएगा, यह हम represent करते हैं, तो देखें, शुरू में कितना deposit किया जा रहा है, 10,000, एवन का value क्या हो जाएगा, 10,000 rupees, अगले साल में कितना हो जाएगा बच्चों, यह 10,000 प्लस 10,000 का 8% है ना, इतना रुपया हो जाएगा, जिरो, जिरो, कैंसे, जिरो, जिरो, यह हो गया, 10,000 प्लस 800 है ना, 10,800 हो जाएगा, इतना रुपया, फिर उसके अगले साल क्या हो जाएगा बच्चों, तो 10,800 है ना, प्लस 10,800 का 8%, इसी तरीके सो तो compound interest निकालते हैं ना, यह क्लास रिट में आप लोग सिख चुके होंगे कि compound interest कैसे निकालता है, शुरू में 10,000 था था था, फास्ट एयर में 10,000 प्लस 10,000 का 8% निकाले, आगले इयर के लिए क्या हो गया, यह हमारा principal का काम करेगा, तो इसका 8% हम निकालेंगे, ठीक है, चलिए इसको और आगे द चलिए इसको आप सोल कीजिए, यह हो गया 10,800 प्लस 00 कैंसिल हो जाया है, यह कितना हो जाएगा, 864, अब इसको add कीजिए, यह हो गया 64, 88, 60, हाथ मेरा 1 यह हो गया है, 11,664 रोप्या, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यह AP में है या नहीं है, यह इसके लिए हम क्या करेंगे A2 माइनस A1 और A3 माइनस A2 निकालेंगे, यहाँ से क्या करेंगे, A2 माइनस A1 निकालेंगे, A2 माइनस A1 क्या हो जाएगा, 10,800 माइनस 10,000, यह हो गया 800 रोप्या, है न, उस तरीके फिर क्या करेंगे, A3 माइनस A2 निकालेंगे, A3 हमारे पास है, 11,600 रोप्या, माइनस A2 ह हमारे पास कितना है बच्छो टेन थॉजेंट एट हंडेड है तो यहां पे हम क्या अब्जब करें बच्छो एटू माइनस एवन इस नोट इक्वल टू एट्री माइनस एट यह दोनों इक्वल नहीं है इसलिए यह जो प्रोब्लम है वो एपी में नहीं है इस तरह किसे हम लोग देख रहे हैं कि रियल लाइट में अरिद्मेटिक प्रोग्रेशन का कहां यूज है ठीक है बच्छो आज इस वीडियो में यही तक रखते हैं अगले वीडियो में कॉस्च्चन टू से आगे सोल्ब करेंगे ना फर्स से आगे सोल्ब करेंगे ठीक है बच्छो बाई